जब भाषिये जंता पार्टी की सरकार जो है वो जमु कश्मीर में बने गी और ये जो नैशनल कॉंफरेंज PDP और कॉंगरेस का जी जी गढटबंदन की सरकार है ये ताश के पत्वूं की तरह भिखर जाईगी जमु कश्मीर की जंता जो है वो अमन चाहती है चैन चाहती है सुक्चैन चाहती है और यहां के विकास की रनीती को अपनाएगी और भारतिय जन्ता पार्टी को जीट जो है वो निश्चितर आतंगवाद बहुत बड़ा मुद्दा है और काफी हद तक आतंगवाद जो है भारतिय जन्ता पार्टी ने खतम कर दिया है लेकिन ये नैशनल कॉन्फरेंस वाले जो है इन्होंने हमेशा समाज को तोड़ने की बातें की है समाज को बांटने की बातें की है आतंगवाद भी दिये की तरह है जो बुझने से पहले फड़ पड़ा रहा है और बहुत जल्द जम्मु कश्मीर आतंगवाद मुक्त होगा बातो है刚 है डी पनीजींका इस हमें नियुक्त डावखनेट ऐसे ना बातेंके आउra आई नो अनना चाहत्तर णो।ають ए मांके तेमिल आउक पास्तें के जांदेशा समाज प्रया चैनल ददुश्यश्श्बुल तो जबागे धूपाटी ना तो पटाए तो पटाए नियुक्ति न हम दूपाटी नहीं रहा है सुद्सक्राइब के अगर आगया अगर आगया अगर आगर इचाए लिए अगर आगर इसटाइब यह ने बात बधाता है और काफी दिया है लेकिन यह नाशनल कंफरेंस वाले जो है इन्होंने हमेशा समाज को तोड़ने की बातें की हैं, समाज को बांटने की बातें की हैं, और आगे जो है, इनका पत्ता साफ होने वाला है, और आतंगवाद भी दिये की तरह है, जो बुझने से पहले फड़ फड़ा रहा है, और बहुत जल्द जम्मु कश्मीर आतंगवाद मुक्त होगा.